कुएं में गिरा भालू तो मच गई अफरा तफरी कई घंटों तक कुएं के पानी में तैरता रहा जंगली भालू जार्खन की राजधानी के पिठोरिया थाना शेत्र के नमा डी ही गाउ में एक कुएं में भालू गिरने की सुचना सामने आई गाउ मालों के बीच ये खबर फैलते ही वहां लोगों का जमावडा लग गया कहा जा रहा है कि कई दिनों से भालू का जुन्ड आजपास की इलाके में भरमण कर रहा था और खेतों को लुक्सान पहुचा रहा था लेकिन मंगलवार को एक भालू के कुएं में गिरने की सुचना मिलने पर आजपास की गाउं में हरकम मजगया ग्रामिलो ने इसकी सुचना वण विभाग को दी भालू को लगभग चार घंटे तक खाड पर बठाकर रखा गया मन जियूं के सरक्षन के लिए काम करने वाले रमेश कुमार महतों ने बताया कि भालू कुएं के पानी में डूबने ही वाला था कि हमने उसे खाड की मदद से बचा लिया सब्सकी सुचना विभाग से प्राप्त हुआ उसके बाद हम लोग आये यहाँ पर लगभग डूबने ही वाला था लेकिन खाड को हम लोग अच्छे से बांद के उसको उसको तिकाय रखे और चार घंटा उसमें बैठा रहा वालू और तुकि तिनिरा लाने में लेठ सब्सक्राइब का बहुत सब्सक्राइब कर दो निकाल लिए जाने के बाद उसे मेडिकल चेकप के लिए ले जाया गया जहां उपचार के बाद उसे जंगल में छोड़ दिया जाएगा